नमस्कार दोस्तों, मैं balram bankar आज आपके लिए फिर से लेके आया हूँ कक्षा नौवीं गणित में मुख्य क्वेश्चन, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आईएमपी वह। तो हमारा आज का जो सवाल है आप देख रहे हैं, हमें दिया है x बराबर से शून्य दशमलव चार सात आठ, इसमें जो है सात आठ के ऊपर बार लगा हुआ है, इसको हमें p बटे q के रूप में हमें लिखना है। तो इसे क्या करना है, हमें p बटे q के रूप में लिखना है। हमारा क्वेश्चन जो है वह इस टाइप से था कि हमें निम्नलिखित को p बटे q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां p और q क्या है, वास्तविक संख्या है। तो हमारा जो दूसरा क्वेश्चन था ये था शून्य दशमलव चार सात आठ के ऊपर बार लगा हुआ था। तो चलिए इसको हम p बटे q के रूप में हल करते हैं। तो आप देख रहे हैं हमने सबसे पहले माना है क्या x बराबर से ये जो हमें सवाल दिया था उसको हमने x के बराबर मान लिया है। फिर इसको हम कितना लिख सकते हैं, तो हम इसे लिख सकते हैं शून्य दशमलव चार सात आठ चार आठ सॉरी सात आठ सात आठ सात आठ ऐसा डैश डैश करके हम लिख सकते हैं। यहाँ दो अंकों सात आठ की पुनरावृत्ति है, इसलिए हम x को दो शून्य वाली कौन सी संख्या होती है दो शून्य वाली, तो सौ से गुणा करने पर, तो हम यहाँ पर दो शून्य वाली संख्या होती है हमारी सौ, तो हम ये जो x है इसको कैसे गुणा करेंगे सौ से बराबर से। अभी कितना हो जाएगा, तो जब सौ से गुणा करेंगे डबल जीरो वाली से दोनों तरफ, तो यह दो संख्या के बाद दशमलव क्या हो जाएगा हमारा, दो अंकों के बाद में खसक जाएगा। तो देखते हैं हम यहाँ पर, तो ये जो हमारा चार सात आठ सात आठ सात आठ था, तो ये हमारा हो जाएगा सैंतालीस दशमलव आठ सात आठ सात आठ सात आठ डैश डैश डैश। अब सौ एक्स बराबर से कितना लिख सकते हैं हम इसको, तो इसको लिख सकते हैं सैंतालीस दशमलव चार धन शून्य दशमलव चार सात आठ सात आठ सात आठ डैश डैश डैश। अब यह जो मान है ये किसका मान है, तो यह जो मान है हमारा x का मान है। यहाँ हम थोड़ा सा इसको क्या करते हैं कि इसको ऐसा जमाने की कोशिश करते हैं जिससे हमें ये जो x का मान है यह प्राप्त हो जाए। तो कैसे प्राप्त होगा, तो इसकी आसान सा तरीका है दोस्तों, ये जो संख्या है इससे हम इसको घटा देते हैं, तो जो बचता है उसको हम यहाँ लिख लेते हैं, और जो कहना चाहिए हमने यहाँ पर घटाए हैं उसको यहाँ लिख लेते हैं। तो ये जो मान है हमारा वो x का मान हो जाता है, और जो बचा वाला शेषफल होता है वो यहाँ पर बच जाता है। तो चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। तो सौ एक्स जैसे का वैसा सैंतालीस दशमलव चार और ये हो जाएगा किसका मान, x का। अब ये कैसे घटाए हैं, तो यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि ये जो दशमलव के बाद में सैंतालीस दशमलव आठ सात आया है, इससे आप इसको घटा लीजिए, तो ऊपर सैंतालीस दशमलव वाली संख्या रहेगी और नीचे वाली संख्या रहेगी। घटाने के बाद आप इसको जितना बचेगा उसको यहाँ लिखेंगे और ये वाली जो संख्या है उसको यहाँ लिखेंगे। तो यह x का मान है तो यहाँ हमने x रख लिए हैं और अगली स्टेप पे हम x का पक्षांतर कर देते हैं तो 100 x ऋण x हो जाएगा बराबर से सैंतालीस दशमलव चार हो जाएगा। अब 100 में से एक x जाएगा तो नौ एक्स निन्यानवे एक्स हो जाएगा बराबर से यहाँ पर सैंतालीस दशमलव चार। तो x बराबर से हो जाएगा सैंतालीस दशमलव चार बटे में निन्यानवे में, तो दशमलव के लिए एक जीरो लगा लेते हैं और जब इसको हम ऊपर अंश और हर दोनों को एक ही संख्या से काटेंगे तो हमारा जब आता है कितना उन्यासी बटे में एक सौ पैंसठ। और यह हमें किसके जैसा दिख रहा है दोस्तों, तो यह हमें अब p बटे q के रूप में दिख रहा है। यही हमारा अभिष्ट हल है। धन्यवाद दोस्तों। लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कीजिए और किसी प्रकार का वीडियो चाहते हैं, कोई सवाल का वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए हमें कमेंट करिए, हम ज़रूर से ज़रूर आपको वीडियो प्राप्त कराएंगे। धन्यवाद दोस्तों।